Hello friends, welcome to my channel A two A electronics. Friends, अगर आपने अभी तक S M P S circuit कोई बनाया है बारह वोल्ट एक एम्पियर का या दो एम्पियर का, और वो सर्किट आपका नहीं चला है, तो ये जो सर्किट मैं बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही सुपर इजी है और इसमें जो भी प्रॉब्लम आती है जिसकी कारण smps नहीं चल पाता है, तो वो इस वीडियो के एंड में मैं सारी चीज़ें बताऊंगा जिन कारणों से smps आपका आप बनाते हैं लेकिन वो चल नहीं पाता। तो इस smps circuit में अगर आप कोशिश करेंगे तो आपको 100% ये smps बन जाएगा और बिल्कुल काम करेगा। तो चलिए सर्किट देख लेते हैं। इसमें फ्रेंड्स जो भी कंपोनेंट है वो ऐसे हैं जो कि आपको ईजिली मिल जाते हैं, आपके पुराने मोबाइल charger में मिल जाएंगे। सर्किट जो है वो यहाँ से शुरू होता है। यहाँ आप देख रहे होंगे ये चार डायोड लगे हुए हैं और ये चार डायोड है चार हज़ार वन एन चार हज़ार सात। यहाँ से हम दो सौ बीस ए सी देते हैं। उसके बाद में ये इसको इस डीसी यहाँ से बनती है। डीसी को फ़िल्टर करने के लिए हम यहाँ पर दस माइक्रोफैराड चार सौ पचास वोल्ट का एक कैपेसिटर लगाएंगे। अगर आपके पास 6.8 माइक्रोफैराड है या 4.7 माइक्रोफैराड है वो भी आप लगा सकते हैं, काम करेगा ये, लेकिन 10 माइक्रोफैराड का मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद में यहाँ पर आते हैं 270 किलो ओम की रेजिस्टेंस आप लगाएंगे और 1 वाट की आप रेजिस्टेंस लगाएंगे और ये तीन रेजिस्टेंस आप लगाएंगे। अगर आपको 270 ओम की रेजिस्टेंस आपको नहीं मिलती है, 100 किलो ओम और 2 वाट की रेजिस्टेंस यहाँ अगर आपको मिल जाती है तो वो भी आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये रेजिस्टेंस काफ़ी गर्म हो जाती है, तो इसलिए यहाँ पर हम पैरेलल में तीन रेजिस्टेंस लगाएंगे। अगर आपको 100 के और 2 वाट की रेजिस्टेंस यहाँ मिल जाती है तो एक रेजिस्टेंस लगा दें, वो भी काम आपका प्रॉपर करेगी। यहाँ पर जो ट्रांजिस्टर हम यूज़ कर रहे हैं वो 13003 है। 13003 मिल जाता है या 13005 भी यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। ये आप देख रहे होंगे रेजिस्टेंस सैंतालीस ओम, ये सैंतालीस ओम, ये जो रेजिस्टेंस है वो क्वार्टर वाट की ही होगी। और यहाँ पर हम एक जीनर लगाएंगे, ये आप देख रहे हैं 12 वोल्ट का एक जीनर लगेगा। और एक ये जो कैपेसिटर आपको दिख रहा है 4.7 ओम माइक्रोफैराड और 50 वोल्ट का, ये यहाँ से लगा के और ये ग्राउंड करना है। ग्राउंड जो है आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, ये ग्राउंड है, ये ग्राउंड है, ठीक है। तो यहाँ बिल्कुल, और ये ग्राउंड है। जो ये ट्रांजिस्टर है एम जे तेरह हज़ार तीन, इसका जो एमीटर है वो ग्राउंड होगा। ये पॉइंट ग्राउंड है और ये पॉइंट ग्राउंड है। और ये जो नेगेटिव वाला है, यहाँ से ये पॉजिटिव मिल रहा है, ये नेगेटिव है, ये सारे ग्राउंड है, तो ये एक ही साथ जुड़ेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ कंफ्यूज ना हो। अब आ जाते हैं ट्रांसफार्मर पे। ट्रांसफार्मर में फ्रेंड्स जो इसका ट्रांसफार्मर है आपका, अगर ये smps नहीं चल पाता है, अब मैं यहाँ आता हूँ कि प्रॉब्लम कहाँ आती है, क्यों smps फेल हो जाता है। तो जो smps फेल होने का जो मुख्य कारण है वो है जो इसकी वाइंडिंग होती है। ये जो पॉइंट दिख रहे हैं आपको, ये वाले। इस पॉइंट का मतलब है जब आप ट्रांसफार्मर को लपेटना चालू करते हैं, जनरली हाथ से ही लपेटेंगे क्योंकि आप होममेड बनाएंगे, मशीन तो आपके पास होगी नहीं, तो होगा क्या, ये जो पॉइंट है इसका मतलब है आपने यहाँ से पहला तार यहाँ से लपेटना चालू करा है तो शुरू वाला तार ये होगा, शुरू वाला तार ये होगा, एंड वाला तार ये होगा। तो ये जो पहली बाइंडिंग है जिसमें कि आपको 215 टर्न डालने हैं पैंतीस गेज के, 35 गेज के 215 टर्न डालने हैं। पहले वाला तार यहाँ जुड़ेगा पॉजिटिव पे, आप देख रहे हैं ये पॉजिटिव सप्लाई है, यहाँ पर लगभग 320 या 330 वोल्टेज होंगे, तो ये यहाँ जुड़ जाएगा, ठीक है। दूसरा वायर जो है वो ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पे जुड़ जाएगा, ये ट्रांजिस्टर का कलेक्टर होगा, ये ट्रांजिस्टर का एमीटर होगा और ये ट्रांजिस्टर का बेस होगा, ठीक है फ्रेंड। उसके बाद में जो दूसरी इसकी वाइंडिंग है, तो वाइंडिंग भी आपको ऐसे ही लपेटनी है। सबसे पहले ये वाइंडिंग लपेटनी है, उसके बाद में आप उसके ऊपर टेप लगाएंगे, उसके बाद में ये दूसरी वाइंडिंग लपेटनी है। दूसरी वाइंडिंग जो लपेटनी है ये फीडबैक वाइंडिंग है, ये है 11 टर्न डालने हैं आपको, और गेज जो है वायर का वही है 35 गेज का वायर, और जो सेकेंडरी है वो है 13 टर्न आपको डालने हैं और ये डालने हैं 23 गेज के वायर के, ठीक है। अब इसमें आप देख रहे होंगे, इसमें जो यहाँ शुरू वाला जो वायर था वो यहाँ हमने लगाया है पॉजिटिव पे, लेकिन यहाँ शुरू वाला तार है वो ये जो यहाँ जाके और तो यहाँ से ये बेस पे जा रहा है, तो ये वाली जो पहली शुरू वाली वाइंडिंग है इसकी, वो ये वाला तार यहाँ लगा। अब अगर ये अपोजिट कर देते हैं आप, पहले वाला तार या आप यहाँ ना लगा के दूसरा वाला तार यहाँ लगा देते हैं या इसका तार अपोजिट कर देते हैं, तो ये smps काम नहीं करेगा और आप फिर आपके समझ में नहीं आएगा ये smps काम क्यों नहीं कर रहा है। तो इसीलिए इस जो पॉइंट है, यानी कि जो बाइंडिंग का पहला पॉइंट है, इसका आपको विशेष ध्यान देना है, ठीक है फ्रेंड्स। इसका आप उल्टा भी कर सकते हैं, लेकिन कंफ्यूजन ज़्यादा क्रिएट हो जाएगा, इसलिए मैं इसको बता नहीं रहा हूँ, तो आप इसको ध्यान रखें। तो इसके लिए जब आप वाइंडिंग करें, आपके पास नेल पॉलिश हो या कोई और हो, तो उससे एक मार्क लगा दें जहाँ भी आप इसका पॉइंट ये वाला वायर निकालें, ठीक है फ्रेंड, जिससे कि आपको याद रहे, क्योंकि अगर ये नहीं रहेगा तो आपका smps किसी कीमत पर चलने वाला नहीं है। उसके बाद में ये आ जाते हैं, यहाँ से सैंतालीस ओम, ये दो, एक रेजिस्टेंस और एक ये पीएफ है, यहाँ से लग के ये बेस पे जाता है और ये एक जीनर लग जाएगा। जीनर को आप चेंज करके थोड़े बहुत वोल्टेज कम ज़्यादा कर सकते हैं, ज़्यादा वोल्टेज कम ज़्यादा नहीं होंगे, क्योंकि सेकेंडरी में अगर आपको ज़्यादा वोल्टेज चाहिए तो ये टर्न आपको बढ़ाने पड़ेंगे।
ये लगभग सोलह सत्रह टर्न करेंगे तो आपको पंद्रह वोल्ट मिलेंगे। यहाँ पर पंद्रह वोल्ट का जीनर लगाना पड़ेगा। प्राइमरी और ये वाली वाइंडिंग वही रहेगी। मैं ये बता रहा हूँ कि अगर आपको सेकेंडरी में ज़्यादा वोल्टेज चाहिए तो आपको ये टर्न जो है कम से कम सोलह करने पड़ेंगे और यहाँ जीनर की वैल्यू चेंज करनी पड़ेगी। बाकी सब कुछ ऐसा ही रहेगा। ये फीडबैक वाइंडिंग भी वैसी ही रहेगी जैसी है। उसके बाद में ये 4.7 माइक्रोफैरेड 50 वोल्ट का एक कैपेसिटर लगा के और ये ग्राउंड करेंगे और ये एक डायोड लगाएँगे हम वन एन चार हज़ार सात। इसकी सेकेंडरी देख लेते हैं। सेकेंडरी पे हम डायोड लगाएँगे फ्रेंड्स, ये हाई फ्रिक्वेंसी का डायोड आपको कोई भी मिल जाए तीन एम्पियर का। सेकेंडरी में फ्रेंड्स साइड में ये हाई फ्रिक्वेंसी का तीन एम्पियर का या दो एम्पियर का कोई भी डायोड आपके पास मिल जाता है, आपके पास होता है, किसी भी पुराने SMPS से मिल जाता है, तो उसको आप लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर यू एफ चौवन जीरो आठ लगाया है, ये तीन एम्पियर का डायोड है, इसको अभी आप यूज़ कर सकते हैं। और आपके पास कोई और डायोड हो तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके पैरेलल में मैंने थ्री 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 के का और सौ वोल्ट का एक पी एफ लगाया है, तो इसको आप लगा सकते हैं। उसके बाद में सेकेंडरी में ये 220 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट का कैपेसिटर है, आप 470 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट का भी कैपेसिटर लगा सकते हैं। और उसके पैरेलल में आप 2.2 के का एक रेजिस्टेंस लगा सकते हैं। यहाँ पर जनरली होता यह है कि एक रेजिस्टेंस हम लगाते हैं पैरेलल में, जिससे कि ये जो कैपेसिटर है जब ऑफ कंडीशन में हो तो ये डिस्चार्ज हो जाए, जिससे कि किसी का अगर हाथ लग जाए तो उसको झटका ना लगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक रेजिस्टेंस हम लगाएंगे हंड्रेड के और वन वाट का, या टू वाट का भी ले सकते हैं, वैसे वन वाट का भी चल जाएगा। और ये ग्राउंड कर देंगे यहाँ से। उसके बाद में आ जाती है इसके ट्रांसफार्मर पे। इसमें जो ट्रांसफार्मर फ्रेंड्स यूज़ होगा वो ई ई उन्नीस है और ये आपको आसानी से मोबाइल का charger होता है उस पर ये ट्रांसफार्मर आपको आसानी से निकल जाए, मिल जाएगा। और इसमें जो एयर गैप है वो point two two O M M का, पॉइंट टू एम एम का, यानी कि दोनों ई ई जो होती है हमारी कोर ऐसे करके जुड़ती है, तो इसके जो बीच में गैप होगा फ्रेंड्स, ये वाला जो गैप होगा वो पॉइंट टू टू का होगा। तो इसमें क्या करते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर हम एक पेपर रख देते हैं या टेप का एक टुकड़ा रख देते हैं, जिससे कि ये गैप हमें मिल जाता है। लगभग पॉइंट टू एम एम का ये गैप चाहिए तो आप टेप लगा सकते हैं। इसके लिए स्पेशली एक टेप आता है। और इस बाइंडिंग में जो टेप हम यूज़ करते हैं वो है पॉलिस्टर टेप होता है, येलो कलर का आपने देखा होगा। तो अगर आपके पास वो नहीं होता है तो आप दूसरा टेप भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आप SMPS बनाइए और मुझे कमेंट करके बनाइए, बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा।